भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने 5 जनवरी को नेपाल के प्रसिद्ध pashupatinath मंदिर में भगवान शिव के दर्शन और पूजा अर्चना किए। बता दें कि विदेश मंत्री 4 जनवरी को अपने दो दिवसीय नेपाल दौरे पर पहुँचे हैं। गुरुवार को एस जयशंकर ने नेपाल के राष्ट्रपति रामचंद्र पौडेल से मुलाकात की। इसके बाद उन्होंने नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड से भी मुलाकात की। इस दौरान दोनों पक्षों ने सदियों पुराने विशिष्ट और बहुआयामी नेपाल भारत संबंधों पर व्यापक चर्चा की। इस साल अपनी पहली विदेश यात्रा के तहत विदेश मंत्री नेपाल पहुँचे हैं। एस जयशंकर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट कर इसकी जानकारी खुद शेयर की है। जयशंकर ने अपने संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सबका साथ सबका विकास वाले मंत्र को आगे बढ़ाते हुए क्या कुछ कहा है, सुनिए।
Prime Minister Modi had given the HIT formula for India-Nepal relations. HIT as in H for highways, I for highways, and T for transways. And during the visit of Prime Minister Prachanda to India in June, both leaders took the important decision to make our partnership a super hit now. The Government of India is committed to move forward on the ideals of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas, and take the friendly neighboring countries.
इसके अलावा उच्च प्रभाव सामुदायिक विकास परियोजनाओं के कार्यान्वयन, दीर्घकालिक बिजली व्यापार, नवीकरणीय ऊर्जा विकास में सहयोग, मुनाल सैटेलाइट और जाजरकोट भूकंप के बाद राहत आपूर्ति की पांचवी किस्त सौंपने पर समझौते पर हस्ताक्षर किए। जयशंकर की यात्रा के दौरान तीन सीमा पार ट्रांसमिशन लाइनों का संयुक्त रूप से उद्घाटन भी किया गया।
I also communicated yesterday to Prime Minister Prachanda uh, our decision to extend a financial package of Nepalese rupees 1000 crore, that is US dollar 75 million, for the reconstruction of infrastructure in these affected districts. We shall continue to stand by the people of Nepal and contribute to the efforts of the government of Nepal, uh, in this regard.
Jaishankar 2024 में विदेश की पहली यात्रा पर 4 जनवरी को नेपाल पहुँचे हैं। उन्होंने यात्रा के दूसरे दिन देश में अपने कार्यक्रमों की शुरुआत करने से पहले सुबह-सुबह pashupatinath मंदिर में दर्शन और पूजा अर्चना की। काठमांडू के पूर्वी बाहरी भाग में पवित्र बागमती नदी के किनारे स्थित पशुपति नेपाल में सबसे प्रसिद्ध हिंदू मंदिर है। दुनिया भर से हजारों हिंदू श्रद्धालु इस मंदिर के दर्शन करने आते हैं। सदियों पुराना ये मंदिर हिंदू देवता शिव को समर्पित है और वह पशुओं के संरक्षण पशुपति के अपने अवतार में यहाँ विराजमान है।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to India News TV for more such updates.